गुड मॉरिंग और लेट सेलिब्रेट दोस्तों मैं राम अनुराग अगवाल है और मैं पिछले करीब 18 सालों से ट्रेंग देरों कि कैसे अपने विजर्स को आगे बढ़ाना है अपने विजर्स को द्वलब करना है और साथ आपको कैसे मंच पर आके लोगों को अड्रेस करन कर्सित को अगर आप जाएं करना जाते तो पर लेकिवे नमर पर आप कॉल कर सकते हैं और वीडियो जाते हैं तो निजए सब्सक्राइब पर इनको आप क्लिक करना मत भूलेगा आज का टॉपिक है कि किस प्रकार से हम लोग अपने टाइम को मैनेज कर सकते हैं टाइम आपने कभी समय हैं बड़ी अजीब सी बात है समय को कोई देख सकता है क्या है ना मैने देखा है समय को बहुत मिचितर सा लगता है समय आगे से पुरा बालों से भरा पड़ा है और पीछे से पुरा बॉल्ड है क्या मैसेज हम को मिलता है इससे इससे में मैसेज मिलता है कि ह हम लोगों को अगर समय जब भी है हमारे हाथ में है तो इसको आगे से पकड़ के रखो, be attentive, क्योंकि समय जो है, अगर एक बार निकल गया तो आप हाथ मलते रह जाओगे, आप उसको पकड़ नहीं पाओगे, हर इनसान जो होता है, वो हमेशा यही सोचता है, कि अगर मैं करूँगा, उसकी नौकली भी लग जाती है, बिज़र भी साड़ होता है, तब वो सोचता है, नहीं या, जब मिरी शादी होगी, तो मैं यह करूँगा, मैं यह करूँगा, शादी हो जाती है, फिर वो कहता है, नहीं नहीं, जब मिरे बच्चे होंगे, तो मैं यह बच्चे भी हो जाते हैं बच्चे होने के बाद इनसान सोच अग्षान होगी तो मैं यह करूंगा तो मैं यह करूंगा दोस्त ऐसे करते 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 का आपकी उमर जा है Mär Movie 50-50% 70 साल क्यों जाती है जिदीज यू निकल जाती है शाहा कैस नुक्ती बुक बना लेजए मजह देल काने की एक बुक को इसक्राप भुरी करी काने याद हो आती है बहुत साल पहले के बाथ है देट जो साल पहले, इंदर 1871, there was a medical student and this medical student was preparing for the full-come examination. उसका बहुत सारे doubts से, uncertainty सी, कि क्या मैं इस exam को clear कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, इन सब doubts के अंदर, उसने एक किताब पड़ी and this book was written by Sir Thomas Carlin और इस book में से उसने एक ऐसा quotation पड़ी, 21 words की थी, he read 21 words which had a profound effect on his life. इन 21 words के कान से, इसकी पुरी की पुरी जिंदगी जी थी, वो पुरी की पुरी चेंज हो गई. नहीं सिरफ इसने एक्जाम को clear किया, he became the best physician of his time, he was knighted by the king of England, उसको knighted की उफादी मिली, उसके नाम से पहले Sir लगा, और जब इसकी मित्ती हुई, when he died, it required two huge volumes, having more than 1,500 pages करीब, dates, 1000 pages लगे, दो volume के, इसकी बायोग्राफी को लिखने के लिए, इसका नाम था, Sir William Osler, लेकिन वो 21 word क्या थे, जिसने इसकी पुरी की पुरी जिंदगी को बदल के रख दिया, those 21 words word, वो 21 word थे, our main business is dimly at a distance, but to do what lights clearly at hand, बलकि वो करना है, जो हमारे हाथ में है, seize the day, live in this day, क्योंकि सब यही एक दिन है, जिसका आप possibly जीच सकते हो, आप लोग आज क्या हो, आप लोग आज हो, जो आपने कल किया, what are you today, you are today what you did yesterday, आप कल क्या होगे जो आप आज करोगे, तो अपने आज को आप जितना जादा अच्छा बना सकते हो, सहब बना लीजे, जिन्दगी कल में ना है, नकल जो गुजर गया है, उसमें है, उनको नकल को सोच करके नकल आने बाले को, सोच करके इसमें जिन्दगी नी जिन्दगी आज में है तो आपको समय को कैसे मैनेज करना है चलिए हम लोग इसके पर साथ करते हैं सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि मैनेज जो अपने समय को मैनेज करना है इसको क्या मुझे हाट कॉपी पर मैनेज करना है या मुझे इसको सौफ का मतलब है एक दारी हो सकती है आपका एक नार हो सकता है और सॉफ काफी का मतलब है आपके मुबाइल पर आपके पास कलेंडर हो सकता है आपके पास गूगल कलेंडर हो सकता है आपके पास बूंडर लिस्ट हो सकती है आपके पास रिमाइंडर हो सकता है ऐसे बहुत सारी एप पर और काफियत तक डैरीज भी हो या सौफ काफियत तक 50, 60, 70, 80 पसंट तक मिलती ही हैं हाँ अगर सौफ काफिय होता है तो आपके लिए उसको मैनेज करना बड़ा असान है क्योंकि आपके पास मुबाइल तो हमेशा रहता ही रहता है अगर आपके पास मुबाइल है और जो क आपको कैरी करना पड़ेगा ये ज़रूरी है तो सबसे पहले आप डिसाइड कर लो कि आपको इसको हाड काफिय पर करना है डैरीज पर करना है ये अपने मुबाइल पर आपकर सकते हो अगर आप फ्लूइंट हो अगर आपके उंगलिया चलती है अगर आप मुबाइल पर क सकते हो तो ठीक है बहुत बढ़ी को किया है मैं भी मोभ cell करता हूँ मैं इससे पहले तो यह वार बता दूँ नहीं शोप्त दे रहा हूँ कि अब को इस पूर्ष को मैंने סपा को मैंने नाय। result यु किया था मैं mai उन्ह एक I do much time management when we have more51 梅 का कि मैं जानता हूँ कि मुझे टाइम नहीं हो पारा था और हो नहीं पार्लाथा है मुझे मैं इस कुर्स को बहुत अब करके कर करके मैं इतना कॹछ किया है कि मेरी शायद इसके अंदर भी एक PhD होच की है तो आपने सबसे पहले identify कर लिया कि चलो मुझे इसको heart copy पर करना है मुझे इसको dairy पर, इसको schedule पर करना है अगर आप dairy पर करते हैं dairy तो आपको कहीं से मिल सकती है 100, 500, 200 रुपे की बहुत अच्छी dairy आपने लोगो schedule जाए वो पूरी की पूरी एक workshop है जो कि मैंने आपको बताया TMI से मैंने की है, LMI से मैंने की है तो उसको बताने के लिए तो मैं रहका सभी workshop बहुत चोटी होगी लेकिन नच्छल में अगर आपको मैं बताऊं तो आपको सबसे पहले अपने पास आपको प्लान करना है एक बात तो आपको अपने पास मतब गांड माद लीचे अपने साथ में कि आपको दो चीजों का ख्याल रखना है एक ये कि आपको प्लान करना है पुरे का पुरा दिन और सगिन ये कि आपको you have to stick with the plan number one, you have to plan a day and number two is that you have to stick with the plan अगर आप अपने प्लान के साथ में stick नहीं रहते हो, फायदा क्या होगा कोई फायदा नहीं होगा, ये डारीज को रखने का आपको soft cup में, hard cup में, कई फायदा नहीं होगा अगर आप discipline नहीं हो तो discipline होना जो है, वो बहुत जरूरी है और discipline, अगर इनसान बाद बाद पे अपने वायल के अंदर अगर वो SMS SMS देखता है, वाचसाप वाचसाप खेलता है वो Facebook खेलता है, हर इनसान उसका अगर इंटरब कर सकता है वो बहुत जल्दी temptations है, tempted हो जाता है इसका मतलब वो discipline नहीं है अपने आपको सबसे पहले रोकना ज़रूरी है आपके लिए अगर आप रोक नहीं पाते हैं, यह सब temptation आपको tempted करेंगी और आपका समय खराब होगा तो आपको अपना plan करना है, और plan के साथ में ही रहना है अच्छा, अब आता है आपका कि आपको इस plan को कम करना है अकसर लोग अपनी planning करते हैं office में जाने के बाद अगर आप office में जाने के बाद planning करोगे तो इसका मतलब है आपके दिन का one fourth day जो है वो खतम हो जाएगा क्योंकि जब तक आप इसको काम को delegate करोगे, काम को करवाओगे सब के सब लोगों को organize करोगे क्या ही बैता नहीं रहेगा कि आप अपना जो दिन schedule करना है आप last दिन पर यानि की previous day में office में जाने से पहले अगले दिन को आप schedule करे क्या ही बैता नहीं रहेगा कि आप सब लोगों को बताएं जो जो आपके साथ में हैं, आपके जो team के जो member हैं जो जैसे आप owner हैं, तो आपके जितने में department के head हैं उनको आप साथ में लीजे, उनके email में आप उनको email कर सकते है जो भी schedule है, अगले दिन का या अगले week का हाँ, मैं आपको यह बिता दूँ यहाँ पर आपने एक बात का और ख्याल रखना है कि आपको अपने जो schedule करना है अगले दिन को तो schedule करना ही है अपने next week को भी schedule करना है अपने next month को भी schedule करना है इरे डिलांस पहस के यृत अपके इसको कब करोंगे आप करोंगे लास्ट पीक आफ डिएमबर ने डान similarly अगर आपको जैसे ये जून है अगर आपको जुलाई में अरोगे जुलाई को स्केडल करना है तो आप करोंगे जुलाई को जब आप अपने office को leap कर रहे हो, executive meeting भी जो है, वो usually आपकी होती है week में एक बार, मैं इसके पर एक वीडियो भी बना चुका हूँ, वो भी जो आपको scheduling करनी है, अगर आपको executive meeting करनी है, वो भी आपको रखनी चाहिए Friday की evening में, office के जाने के बक्त में, अगर आपका five days working है तो, तो सबसे पहले आपने यह decide कर लेना है, अच्छा, अब आता है आपका to-do list, यह to-do list क्या है, to-do list होती है, simple सी बात है, जिसमें आपका जितने भी काम है, जो की one time है, या recurring है, उनको आपने, उन छोड़े-छोड़े कामों को आपने लिख लेना है, अच्छा, यह to-do list है, हमेशा बरती जाती है, to-do list कभी खतम नहीं होती, इसका एक ही तरीका है, और वो तरीका है, prioritize your work, मान लीजे, मेरे पास एक jar है, और इस jar के अंदर pulses है, बहुत सारी pulses है, यानि की डाले है, चोड़ी-चोड़ी-चोड़ी-चोड़ी डाले है, और साथ में बाद दो container है, जिसमें tennis की balls है, 6 tennis balls है, और मेरे पास एक container और भी है, जो की काफी बड़ा है, मैं क्या करता हूँ, जिस jar के अंदर, जिस container के अंदर डाले हैं, उससे उठा कि मैं बड़े वाले jar में डालता हूँ, फिर उसके बाद जो दो container है, जो tennis balls के, 3-3 ballों के, उन 6-6 tennis balls को मैं उसमें बड़े वाले jar में डालने की कोश्च करता हूँ, तो मैं क्या देख पाता हूँ, कि बड़े वाले jar के अंदर, ये tennis balls दो या तीन आपाती है, सब की सब नहीं आपाती है, मुझे आप क्या बता सकते हैं कि कोई ऐसा तरीका है, जिससे कि इस बड़े jar के अंदर, मैं 6-6 tennis balls और साथ में सारी pulses में डाल सकूँ, कोई तरीका है, अनराग ये stupidity छोड़ दो, आपको सबसे पहले बड़े वाले jar के अंदर, वो tennis balls डालनी चाहिए थी, उसके बाद आपको वो pulses दाले डालनी चाहिए थी, आप यहीं कहना चाहते हैं, बिल्कु ठीक कहरे हैं आप, सबसे पहले हम लोग को tennis ball डालनी चाहिए, और फिर क्या दे दो पार्ट में divide कर सकते हैं, एक होते हैं, जो बड़े काम और difficult काम होते हैं, जिसको हम लोग identify कर सकते हैं, tennis ball से, फिर उसके बाद आपको चोड़े-चोड़े काम होते हैं, यह हो सकते हैं, email हो सकते हैं, यह WhatsApp हो सकते हैं, यह हमारे Facebook हो सकते हैं, यह हमारे पास uninvited guest हो सकते है customer हो सकते हैं uninvited तो ये चोड़े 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 काम है जिसके काम से हम लोग हमेशा occupied हो जाते हैं जिसको लोग identify कर सकते हैं pulses के साथ में, डालों के साथ में हम लोग करते क्या हैं? हम लोग हमेशा दिन की शुरुआत डालों से करते हैं चोटे कामों से करते हैं और बड़े काम को प्रोकास्ट ने जाने कि आगे से आगे से आगे प्रोकास्ट ने जाने कि टालते चले जाते हैं नतीजा क्या होता है शाम को जाके हम लोग हद से ज़्यादा टेंस्ट हो जाते हैं अंसैटिसपाइड रहते हैं अ आपको एक वादा कर सकता हूँ, मैं आपको विशास ला सकता हूँ, कि अगर आप अपने दिन की शुआत बड़े काम से करोगे, जैसे जार के अगर हम लोग टैनिस बाल को पहले जालेंगे, तो उसे छोड़े छोड़े जो पल्सिस हैं, वो अपने आप जिगा बना लेते हैं बिल्कुल वैसे ही, अगर आप अपने दिन की शुआत करेंगे, बड़े काम से, आप देख लेना, छोड़े छोड़े जितने भी काम हैं, वो अपने आप जिगा बना लेते हैं, इसके लिए समय नकाने की जरूत नहीं परते हैं, आपके पास जो डैरी है, आपके पास जो काम, नोट डाउन करना है, वो नोट डाउन आपने उसी स्पेसिफिक डे में, जिस दिन आपको वो मीटिंग, वो काम करना है, उसी स्पेसिफिक टाइम के लिए आपको अलोट करना है, ये डेली डैरी का फाइदा होता है, आप यूजली करते क्या हैं, आप डेली डैरी को ऐसे rough book आप उसको नोट करना है, अगर आप इस जंक से specific day में specific time को आप देखोगे, वहाँ पर जाके नोट करोगे, और ये काम आपको कितने रखने चुँगे, मैं कहूंगा 7-8-9-10, बहुत जारा date dairy को भरना, बार बार सुबह से शाम तक आप उसको भरोगे न, तो क्या होग mind exam clock हो जाएगा, congested हो जाएगा, वो एक दिन, दो दिन कर लेगा, लेकर उसके बाद वो dairy में वापस खुल के नहीं देखेगा, तो अगर आप चाहते हैं, अपने आपको schedule करना, अपने time को manage करना, तो यहाँ पर dairy में आपको बहुत ज़्यादा right work नहीं करना है, 7-8-9-10 काम लिखे एक दिन के अंद्या चेक, अच्छा इन काम को रखते हैं, वो जो routine work है, मालीज आपको lunch करना है, और routine में lunch करते ही करते हैं, तो वो एक काम नहीं है, घर पे जाना, आप रोज जाते ही जाते हैं अपने office है, वो एक task नहीं है, तो आपने काम कौन से लिखने हैं, आप routine work नहीं है, आप डेली नहीं करते हो, और आप भूल सकते हो, उन्हीं काम को लिखना है, जो routine है, जो आप डेली करते हो, उनको आपने नहीं लिखना है, उसको लिख लिखकर आप उस काम को बढ़ा मत दीजिए आप, उसको काम मत समझे आप, वो तो आप डेली के routine बन चुक चोटा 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 खाते रहेंगे खाते रहेंगे तो क्या होगा एक दिन पूरा पूरा elephant जो है वो साफ हो जाएगा ठीक है कि यह नहीं है इसी दंग से अगर आप अपने time को manage करना चाहते हो उसको बहुत बढ़ी तरीका है कि हर रोज आपको habit बनानी पड़ेगी elephant आप नहीं खा सकते उसका चोटा चोटा टुकडा आप हर रोज खाते रहो खाते रहो खाते रहो और एक दिन पूरा का पूरा elephant साफ हो जाएगा कहना मैं यह चाहता हूँ कि आपके जितने भी बड़े-बड़े goals होते हैं मान लीजे आपने एक book लिखनी है मान लीजे आपने आपको expand करना all over India के अंदर, all over world के अंदर आपको export में आना है या मान लीजे आप एक foreign language learn करना चाहते हैं सब के सब task क्या है यह सब task है elephant task यानि कि बड़े task है जब तक आप इनको हर रोज address नहीं करोगे थोड़ा थोड़ा टुकड़ा रोज का नहीं लेते रहोगे यह elephant खतम होने वाले नहीं होते तो इसलिए आपको ख्या लखना है कि आपको अपनी diary के अंदर या वो आपकी soft copy है आपकी hard copy है, diary है, schedule है आपका wonder list है, आपकी Google diary है, Google calendar है महाँ पर जाकर के आपको हर रोज दो तिन जो आपके elephant task है उनके लिए special time अलॉट करना जरूरी है, तब ही जाके आपके elephant जाए, वो खतम होगे, नहीं तो नहीं खतम होपाएंगे लास्ट में दोस्तों, अगर आप इस publishing वीडियो देता रहूँगा, और हम लोग मिलते हैं मेरी नेक्स वीडियो में, बाबाई, शबकैर बी सिंग्याग, गुनाइट